थालो गाइस कैसा साब सबाइब लाइब में सब कुछ साही चल रहा है तो बाइब डाइब नोट 7 pro और्यालमी 3 pro क्योंकि रेलमी 3 pro का तो जो बुच के लिख कर रहा है और डीग बेच पर इसका जो स्पेसिफिकेशन से लिख हो के आ चुका है एंड जो मेन कंविशन है रेड्मी नोट 7 प्रो और येल्मी 3 प्रो देखो रेल्मी 3 प्रो में हम लोग जो एक्सपेक्ट कर रहे थे कुछ innovative Technology लाइक पॉपप डूप क्वारे इंडिसप्ले फिंगर्पिंट स्कैनर हो साब को देखने कोने मिलगा बट ठेंग और इन दिस्पेले फिंगर पिंगर्पिंट श्कैनर नहीं है क्योंकि बच्पेले सेग्मेंट में कैमेरा इसका बैटरी और चार्जिंग में एंड मेभी इस बार आपको जो डिस्प्ले है वो एमोलेड देखने को मिल सकता है बट आई दोंट थिंग सो एमोलेड मिलेगा बिसिकली रियल्मी कुछ फाल्तू का कर्चे है यह पर नहीं करेगा मुझे लगता है आई पीस एलसी पैनली देखने को मिलेगा बाइद वे में रियल्मी 2 Pro, Realme U1, Realme 3 यूज़ कर रहा हूं भाई कमाल का डिस्प्ले है रियल्मी का डिस्प्ले है बहुत ही अच्छा होता है सो मुझे नहीं लगता है रियल्मी एमोलेड डिस्प्ले प्रोवाइड करेगा IPS LCD पैनली बहुत ही अच्छा होता है यह पर डिस्प्ले के उपर गोईलया गलास 5 का प्रोडेक्शन देखन नो को मिल सकता है क्योंकि रियल्मी का इससे पहले जितने भी डिवाइस है आप सभी में आपको गोईलया जाहा स्थी का प्रोडेक्शन कमिलता है have Market में बहुत यदाधा competition front side में भी है backside में भी है so maybe realme 3 pro में front side में देखना को मिल सकता है and जो display size होना वाल है maybe 6.3 6.3 inch होना वाला है क्योंकि gigbench पे लीक होके आया 6.3 inch आपको display size देखना को मिलेगा obviously full HD display होना वाला है water drop due drop और V shape जासा भी हो आपको ऐसा छोटा नॉच देगने को मिलेगा बहुत अच्छा होता है रियल्मी का नॉच क्योंकि रियल्मी यह जो नॉच का साइट पे जो जगा होता है उसको वेस्ट नहीं करते हो वह पड़ी आपको जितने वीडियोस हो गेम हो सब कुछ उसी नॉच के साइट पे भी दे आप बात की बात किया जाए तो रील्मी 3 से हमना माइंड चेंज कर लिया है सो इस बार से आपको रील्मी के हडे डिवाइस में ग्रेडियांट कलरंगे वी याइंट अब दिनको मीलता है रूम्हीं को अच्छा कवलिटी सेग्मेंट पर형utan AMY कि नहीं सो इस बार भी आपको रियल्मी 3 प्रो में प्लास्टिक धैकी देखने को मिलेगा बाट दोंट वारी बहुत ही अच्छा क्वालिटी का होना वाला है और जो कैमेरा लियाओट है वो आपको होराज़ेंटल देखने को नहीं मिलेगा इस बार आपको वोटिकल देखने एक फ्लैस तो जो एपर्चर साइज है वो रियल्मी बहुत ही वाइड प्रोवाइड करता है वियल्मी 2 प्रो में 1.7 अपर्चर था अब यह अपर जो सेंसर होने वाला है उसका नाम है सोनी आएमेक्स 519 जो आपको वन प्लस 6T में देखने को मिलता है सो डेफिनली जो सेंस बहुत ही अच्छा था रियल्मी 2 प्रो का सेंसर रियल्मी 5T जैसा था रियल्मी 3 प्रो में आपको रियल्मी 6T जैसा सेंसर देखने को मिलेगा अब फ्रॉंट केमरा की बात किया जाए तो फ्रॉंट केमरा में इस बार आपको हायर मेगापिक्सल काउंट देखने को मिलेग पर आपको Redmi Note 7 Pro से थोड़ा सा बेटर देखने को मिलेगा इन सेल्फी सेग्मेट बाइद बैक कैमेरा में Redmi Note 7 Pro and Realme 3 Pro almost same to semi होना वाल है दोनों का sensor बहुत ही अच्छा है and optimization जिसका बैतर होगा उसका यह output सबसे बेटर होगा अब हम यहां पर कैमेरा की बात कर रहे हैं तो जीकेम का भी बात कर लेते हैं तो बाइं कैमेरा का optimization जो default camera है उसका optimization जैसा भी हो यहां पर आपको मैं आपको guarantee दे रहा हूँ आपको Gcam का support देखने को मिल जाएगा मतलब out of the box ही इस device में आपको camera to API enabled देखने को मिल जाएगा आप without any hassle यहां पर Gcam को install कर सकते हो हैं जीकेम का output आपको पता ही है यहां पर snapdragon का processor है so easily आप Gcam को install कर पाऊगे and यहां पर आपको Redmi Note 7 Pro में भी आपको Gcam का support देखने को मिल जाता है तो बहुत ही tough competition होने वाल है and जब हाथ में आएगा तो मैं definitely इन दोनों device का camera को में पहले compare करने वाल हूँ review से पहले comparison आएगा don't worry stay tuned for that but इससे पहले मैंने Redmi Note 7 Pro के साथ Realme 3, Asus 1 Pro Max Prime 2, Realme 2 Pro सबका में camera comparison video बनाया है आप मेरा video section पर जाके चेक कर सकते हो बट हो सके तो मैं description पर भी डाल दोंगा अगर भूल गया तो आप video section पर जाके चेक कर सकते हो and और एक चीज़ future camera comparison के लिए subscribe कर लो यह जो लाल टीशेट है वैसा है आपको subscribe button देखना को मिल जाएगा and bell icon भी दबाना मत भूलना अब चलो में चीज़ की बात करते हैं मतलब प्रोसेसर की बात करते हैं YouTube Twitter कोई भी website हो अब कहीं पर चेक कर लो आपको हट जगा speed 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 और speed का ही tagline देखने को मिलेगा basically realme 3 pro का tagline is speed basically realme 3 pro का tagline is speed basically realme आप पर प्रोसेसर उसके पर बहुत ही focus कर रहा है snapdragon 710 देखने को मिलेगा geekbench को अल्रेडी लीक हो के आ चुका है मैं आप लोगों को आप पूरा detail बता देता हूं आप screen पे चेक कर लो तो है पर geekbench पे लीक हो के आया single core score 1483 multi core score 5900 मतलब प्रोसेसर आपको पता है snapdragon 710 है यह आप जो android version है android 9 है obviously आपको android पाई देखने को मिलेगा और उसके साथ आपको जो यू आई है और एक चीज में मेंशन करना भूल गया है आपको camera में chroma boost के साथ एक night mode का feature भी देखने को मिल जाएगा so camera और भी बहुत ही जदा optimize हो जाएगा chroma boost के तुरू और नाइट मोट के तुरू एंड यहां पर जो प्रोसेसर है डेफिनली एक October प्रोसेसर है तिन नानो मिटर एर्किटेक्चर को पर बना है बहुत ही प्रोसेसर है Redmi Note 7 Pro का जो प्रोसेसर है स्टिक 75 तो उसका प्रोसेसर उतना ज्यादा प्रोसेसर नहीं है 12 नानो मिटर पर है so यह डेफिनली उससे ज्यादा प्रोसेसर बनेगा एंड यहां पर जो बेस फ्रिक्वेंसी है वो निकल के आया है 1.71 GHz I hope की Realme आपर अंडर क्लॉक प्रोसेसर प्रोवाइट ना करे मार्केट बहुत ही कम्पूटिटिव है अगर अंडर क्लॉक प्रोसेसर प्रोवाइट करता भी है बट मुझे नहीं लगते की उतना ज्यादा अर्सलो नहीं वाला है क्यूकि प्रोसे जो गेमिंग एक्स्पिरेंस से अपको रियल्मी 3 प्रो में बेट देखनों के मिलेगा रियल्मी उसी के ऊपर बहुत जादा अडवर्टेस्मेंट कर रहा है फूर्ट नाइट पट जी एसफल नाइन अपने शायद एक ट्वीट तो देखी लिया होगा जहापर किया है स्पीड शाट के साथ कुछ बर्स्ट मोड फॉर्ट भी पोस्ट किया है शायद आप रियल्मी 3 प्रो में कंटिनिया शूटिंग भी कर सकते हो बहुत या अच्छा बात है जो प्रोसेसर है उसी के कारण यह सब प्रोसेबल हो रहा है सो डिवाइस में कोई भी लैक द इंटर्स टोरेज सेकेंड आपको 6GB अपर देखने को मिलेगा जो घीक बेंच पर लीख खो कर आए आपर 6GB वाला जो डिवाइस से उसी का टेस्ट किया गया है शो सेकेंड आपको 6GB रैम उच्छ इस्टीफोग बिव इंटर्स टोरेज देखने को मिलेगा एं थार्ड आप सीपोर्ट देखने को नहीं मिलेगा और पुराना वाला माइक्रो यूएसबी पोर्टी देखने को मिलेगा बट उससे क्या फार्क परता है यहां पर आपको फॉस्ट चार्जिंग मलब वूक 3.0 का सपोर्ट देखने को मिल जाएगा और व्यल्मी 3 प्रो रेड्मी नोट्स नहीं है आपको बाहर से इंपोर्ट करना पड़ेगा कोई फाइदा नहीं को फॉसको आप यूज नहीं कर सकते हो व्यल्मी 3 प्रो में आपको वूक चार्जिंग 3.0 का सपोर्ट देखने को मिल जाएगा इवन बॉक्स के अंदर भी आपको फॉस्ट चार्जर भी देखने क का साइज कितना होगा सब्सक्राइब गीग बेंच पर लीक होके आया है 3,900 सम्थिंग होना वाला है सोचला 5,000 इमेज जैसे आपको बैटरी देखने को मिल जाएगा मतलब आप जो ओवरल बैटरी बैक आप होना वाला है बहुत ही कमाल का होएगा और फास्ट चार्जर फा यह लगता है यह वन अब बेस्ट डिवाइस होना वाला है बिल्ट क्वालिटी में भी आपको ग्लास बैक देखने को नहीं मिलेगा बट आई होप यह रेड्मी नोट्स वें प्रो को इन इच और एबर सेग्मेंट में भी बीट कर देगा एकसे बिल्ट क्वालिटी तो ठाहू जो क्या बटसे सो में वाला स्वें तो सुट वे भी आपको यह प्रू रहा है प्लिज़ सेग्म sina को वे रहा है प्लास ज्ज़ पτά कर दो हैं वे नो का देखनार को नेका की वे संवास हाम क्योव